आज की वीडियो में हम Airforce Group Y में non verbal reasoning के किस टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं उनको डिस्कस करेंगे। Non verbal reasoning में आपके फोर टू फाइव टाइप्स के टॉपिक्स फोर टू फाइव topics होते हैं जहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं। उसी में एक आपका मेजर टॉपिक है Series. तो Series के इस वीडियो में आपको क्वेश्चंस मिलेंगे जैसे एयरफोर्स में पूछे जाते हैं। काफ़ी कैंडिडेट को डाउट रहता है किस टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं और काफ़ी सारी बुकों में गलत कंटेंट दे रखा है, उसमें जो क्वेश्चन एयरफोर्स में बनते हैं वैसे टाइप के क्वेश्चन नहीं है। तो इसके बाद आपका डाउट क्लियर होगा कि आपको किस टाइप से क्वेश्चन की ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है जब आप non verbal reasoning क्वेश्चन करें। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होने वाला है आपके लिए वीडियो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, आपको करना क्या है, पहले वीडियो को पॉज करना है और अपना आंसर फाइंड आउट करना है कि आपका तरह से आंसर क्या आ रहा है। उसके बाद वीडियो को चला के देखना है कि आपका आंसर करेक्ट है या नहीं है। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो आपको फर्स्ट क्या करना है, देखिए पेपर में आपका स्क्रीन पे ऑप्शंस होते हैं एक दो तीन चार नीचे साइड लगे होते हैं, ठीक है, एक लाइन में। तो जब आप घर पे करते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे सीधा एलिमिनेट कर सकते हैं ऑप्शंस को, और आप सीधा लिख देते होंगे यहाँ पे कि जैसे सेकंड आपका फॉलो नहीं कर रहा, थर्ड फॉलो नहीं कर रहा, लेकिन वहाँ पे आपको स्क्रॉल करके चेक करना पड़ता है कि कौन सा ऑप्शन फॉलो कर रहा है। तो आप क्या करिए, आप क्या रफ शीट जो मिलती है उसमें वन टू थ्री फोर पहले लिख लीजिए और जो ऑप्शन एलिमिनेट होते जाएँ उन्हें काट दीजिए, बाद में नेक्स्ट में चेक करिए। देखिए क्या करते हैं, वन टू थ्री फोर जैसे मैंने रफ शीट में लिख लिया, उसके बाद करूँगा एक एक फिगर को एनालाइज करूँगा कि उसकी मूवमेंट कैसी हो रही है। जैसे पहले हम सर्कल को एनालाइज करते हैं, सर्कल की मूवमेंट कैसी हो रही है। सर्कल देखिए बीच में आ जाएगा, एक पॉइंट खिसक के बीच में आ जाएगा, उसके फिर से उसकी मूवमेंट होगी, फिर से देखिए नीचे नीचे साइड को आ जाएगा, फिर ये फिर से ऊपर चला जाएगा जैसे फर्स्ट में था। एक तरह से मैं देखूँ तो कैसे मूवमेंट हो रही है, पहले ये बीच में आया, फिर ये नीचे गया, फिर से ऊपर, फिर नेक्स्ट फिर से कैसे, फिर से बीच में, फिर नीचे, फिर ऊपर, ऐसे ही। अब ये ऊपर है तो कहाँ आएगा, बीच में आ जाएगा नेक्स्ट में, नेक्स्ट में कहाँ पे होगा, बीच में होगा। तो देखिए किस किस में बीच में है और किस किस में नहीं है ये देखते हैं। तो देखिए फर्स्ट में बीच में है सर्कल, सेकंड में नहीं है, थर्ड में है, फोर्थ में नहीं है। तो हमने फर्स्ट और थर्ड बचे, सेकंड फोर्थ ऑप्शन हमने एलिमिनेट कर दिया। जो हमने रफ शीट में वन टू थ्री फोर लिखा था उसमें सेकंड फोर को काट देंगे। अब जब नेक्स्ट फिगर की मूवमेंट चेक करेंगे तो फर्स्ट और थर्ड में करेंगे, जो एक बार ऑप्शन रॉन्ग हो चुका है उसको दोबारा चेक नहीं करेंगे। इन चीज़ों का ख्याल रखिएगा वहाँ पे करते टाइम, तो आपका जल्दी आंसर सॉल्व होगा। जो एक बार रॉन्ग प्रूफ हो गए उन्हें दोबारा चेक नहीं करना है और एक एक फिगर की मूवमेंट आपको चेक करनी है कि कैसे मूव कर रहा है। अब देखिए फर्स्ट और थर्ड जो बचे उनमें सी और ट्रायंगल की मूवमेंट बिल्कुल सेम है, जब प्लेस जो सेम है, तो उन दोनों की मूवमेंट चेक करके आपको कोई फायदा नहीं होगा क्योंकि वो दोनों अपनी जगह पे हैं, एक ही जगह पे हैं, ठीक है। तो आप जो फिगर बची है एक, ये जो फिगर बची हुई है इसकी मूवमेंट देख कैसे अपने प्लेस पे उल्टी हो गई है, ये सीधी खड़ी है, ये लाइन उल्टी हो गई, अब ये सीधी आएगी नेक्स्ट में, ऐसे होएगी मतलब। तो देखिए फर्स्ट और थर्ड जो बचे थे हम पे, फर्स्ट में तो सीधी है ये लाइन, लेकिन थर्ड में उल्टी है, तो थर्ड ऑप्शन भी यहाँ से कट गया, थर्ड ऑप्शन भी कट गया, तो आपका सिंपल आंसर बचा है ए ऑप्शन आपका यहाँ पे आंसर हो गया, ए ऑप्शन आंसर है यहाँ पे, ठीक है। आपको कैसे करना है आपको समझ में आ गया होगा। आपके जो ऑप्शन रॉन्ग प्रूफ हो गए हैं उन्हें आपको चेक नहीं करना है और उन्हें काटते चलना है, ठीक है, जो जो ऑप्शन रॉन्ग प्रूफ हो रहे हैं। और बाद में जब नेक्स्ट फिगर का एनालाइज करके जब फाइंड आउट करेंगे उसका नेक्स्ट फिगर में, तो जो फिगर सही बची है उन्हीं में फाइंड आउट करेंगे सिर्फ। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
तो देखिए इस क्वेश्चन में कैसे करेंगे हम, पहले आप सिंपल लिख लीजिए अपनी रफ में वन टू थ्री फोर, जो रॉन्ग प्रूफ होता है उसे काट जाइएगा। पहले हम जो ये दिख रही है आपको क्रॉस साइन, इसकी मूवमेंट चेक करते हैं। देखिए ऊपर गया अपनी प्लेस पे, बस ऊपर को चला गया एक प्लेस, ठीक है, वापस नीचे आ गया बीच में, मतलब फिर ऊपर जाएगा, लेकिन बीच में था ऊपर गया, बीच में है अब फिर से ऊपर जाएगा, मतलब एक यहाँ पे होएगा ये बीच में, देखिए यहाँ पे बीच में है ये गलत हो गया, यहाँ पे बीच में ये भी गलत हो गया, यहाँ पे ये ऊपर गया वो बिल्कुल सही जगह है, ठीक है, थर्ड सही हो गया और फोर्थ भी सही है। तो फर्स्ट और सेकंड हमने रॉन्ग प्रूफ कर दिया, थर्ड और फोर्थ नेक्स्ट जब फिगर की एनालाइज करेंगे तो वो सिर्फ हम थर्ड और फोर्थ में करेंगे, फर्स्ट सेकंड क्योंकि रॉन्ग प्रूफ हो चुके हैं हमारे। तो देखिए अब हमने करते हैं अपने सर्कल की मूवमेंट। सर्कल की मूवमेंट देखिए कैसे हो रही है, वन एक कोने को छोड़ के दूसरे कोने पे जा रहा है ये, ठीक है, अब नीचे को एक कोने पे छोड़ के दूसरे कोने पे, ठीक है, क्लॉकवाइज मूवमेंट है ना। अब यहाँ से क्या होगा, क्लॉकवाइज एक कोने को छोड़ के दूसरे कोने पे, मतलब इस कोने पे आ जाना चाहिए इसको। तो यहाँ पे किस किस में है, थर्ड में भी इस कोने पे है और फोर्थ में भी इस कोने पे है, तो ये दोनों यहाँ पे प्रूफ कर रहे हैं। तो हम क्या कर सकते हैं, अब हमें ट्रायंगल बचा है सिर्फ, तो ट्रायंगल की मूवमेंट चेक करनी पड़ेगी। ट्रायंगल देखिए क्लॉकवाइज में एक कोने से दूसरे कोने पे जा रहा है, अब फिर से इस कोने से ऊपर वाले कोने पे जाएगा, ठीक है, अब यहाँ से इस वाले कोने पे आ जाएगा। अब इस वाले कोने पे यहाँ पे सर्कल था सिर्फ, ट्रायंगल तो इस नीचे कोने पे है, तो फोर्थ भी कट गया यहाँ से, सेकंड और फर्स्ट पहले कट चुके थे, तो थर्ड ही है जहाँ पे ऊपर में है, तो थर्ड ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ से। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, I hope आपको समझ में आ रहा होगा। तो थर्ड क्वेश्चन में देखिए क्या हो रहा है, यहाँ पे देखिए फर्स्ट और थर्ड में आपका, फर्स्ट और सेकंड में आपका एक कनेक्शन है, लेकिन सेकंड और थर्ड को आप ढंग से देखेंगे तो दोनों एकदम सेम है, सारे साइंस जो हैं, सारी जो फिगर है छोटी छोटी, वो बिल्कुल एक ही जगह पे है, कोई चेंज नहीं हुआ। तो यहाँ पे क्या है, फर्स्ट और थर्ड में जो, फर्स्ट और सेकंड में जो रिलेशन है वही थर्ड और फोर्थ में रिलेशन होगा। तो फर्स्ट और सेकंड का रिलेशन देखते हैं क्या है। फर्स्ट और सेकंड का रिलेशन देखेंगे तो देखिए ऊपर ट्रायंगल है, नीचे आपका क्रॉस का साइन है। ये क्या हो गया, अपने जगह इन्होंने रेसिप्रोकल एकदम अपोजिट कर दिया उन्होंने जगह, मतलब जो क्रॉस नीचे था वो ऊपर चला गया, जो ट्रायंगल ऊपर था वो नीचे आ गया। दिख रहा है ना आपको यहाँ पे। ऐसे ही जो साइड साइड की फिगर्स थी, टिक का साइन था, राइट का साइन था और स्क्वायर था, इन्होंने अपनी पोजीशन चेंज कर ली, स्क्वायर यहाँ पे आ गया और राइट का साइन यहाँ पे चला गया। ऐसे ही अब थर्ड फोर्थ में क्या होगा, थर्ड में आपका क्या है, क्रॉस साइन ऊपर था वो नीचे आ जाएगा और जो ट्रायंगल नीचे था वो ऊपर चला जाएगा। ऐसे जो टिक का साइन जो आपका राइट साइड में था, सॉरी हाँ राइट साइड में था वो लेफ्ट साइड में आ जाएगा, और जो आपका स्क्वायर का साइन लेफ्ट साइड में है वो आपका राइट साइड में आ जाएगा। तो ऐसी फिगर बनेगी एक आंसर में। देखिए कहाँ पे बन रही है, फर्स्ट में बिल्कुल सही, फर्स्ट में बन रही है। बाकी आप देख सकते हैं इसमें ये तो सही बन रहा है, लेकिन यहाँ पे जो ट्रायंगल था वो ऊपर नहीं है, सेकंड यहाँ से कट गया, यहाँ पे भी ट्रायंगल ऊपर नहीं है, ये कट गया, यहाँ पे ट्रायंगल आ गया, दो ट्रायंगल आ गया, जबकि यहाँ पर जो इस प्लेस पे है यहाँ पे स्क्वायर होना चाहिए था, फोर्थ भी कट गया। फर्स्ट ऑप्शन यहाँ का पे आपका आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके के लॉजिक भी हो जाते हैं, कभी कभी फर्स्ट और सेकंड में रिलेशन चल रहा होता है, फिर थर्ड और फोर्थ में चल रहा होता है, सेकंड और थर्ड के बीच में कोई रिलेशन नहीं होता है। उन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सेम इसी टाइप के क्वेश्चन आपके एयरफोर्स में आते हैं, जिनमें छोटी छोटी फिगर होती है तीन से चार अंदर, ठीक है, और आपको उन्हीं की मूवमेंट के बेसिस पे आगे वाले ऑप्शन को आंसर करना होता है। जिन्होंने पेपर दिया पहले उनको पता होगा इस टाइप के क्वेश्चन पूछे गए थे इस साल, तो काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है आपके लिए। आप पहले खुद सॉल्व करें, बाद में सोल्यूशन देखें। तो इस क्वेश्चन को करते हैं सॉल्व। तो देखिए यहाँ पे पहले हम इस क्रॉस को लेते हैं, इसकी मूवमेंट कैसे हो रही है। तो ये क्रॉस है बिल्कुल अपने पोजीशन पे ऊपर जाके प्लस में चेंज हो गया, फिर नीचे आके क्रॉस में चेंज हो गया, अब ये ऊपर जाके फिर से प्लस में चेंज हो जाएगा, यहाँ पर ये प्लस हो जाएगा। तो देखिए किसमें हो रहा है, फर्स्ट में प्लस बन रहा है यहाँ पे जाके, बिल्कुल सही, सेकंड में भी बिल्कुल सही जगह जा रहा है, थर्ड में भी सही जा रहा है। तो यहाँ से हमने फोर्थ ऑप्शन एलिमिनेट कर सकते हैं। तो जो फोर्थ ऑप्शन है हमने एलिमिनेट कर दिया यहाँ से। अब तीन ऑप्शन बचे हमारे पास। अब हम देखते हैं ये जो आपका एरो है इसकी रोटेशन देखते हैं, ये इस कोने से इस कोने पे आ गया, ठीक है, अब वापस अपनी जगह पे चला गया, अब फिर से क्या करेगा, इस कोने पे आ जाएगा, इस कोने पे प्लस ये एरो ऊपर को आ जाएगा। तो फर्स्ट में तो नीचे एरो तो गलत हो गया, सेकंड में ऊपर है बिल्कुल सही जगह पे, और थर्ड में बिल्कुल सही जगह पे ऊपर है, ठीक है। फर्स्ट और फोर्थ हमने ऑप्शन एलिमिनेट कर दिया। नेक्स्ट देखते हैं हम, ये सर्कल दिख रहा है आपको, इसकी रोटेशन देखते हैं। ये एंटी क्लॉकवाइज एक कोने से दूसरे कोने पे जा रहा है, अब ये ऊपर वाले कोने पे, अब इस कोने पे आएगा इधर, ठीक है ना, इधर आएगा। ये देखिए किसमें है, फर्स्ट और थर्ड में से जो हमारे पास राइट ऑप्शन है, सेकंड और थर्ड, इन दोनों में खाली चेक करना है हमें। सेकंड में तो ये नीचे है तो सेकंड ऑप्शन भी हमारा कट गया, और थर्ड ऑप्शन हमारा बचा है सिर्फ, तो वही हमारा आंसर हो गया। तो आपको एलिमिनेट करते हुए आगे जाना है तो आंसर भी जल्दी आएगा आपका। तो यहाँ पे आपका थर्ड ऑप्शन आंसर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। तो फिफ्थ क्वेश्चन देखिए आप क्या करना है इसमें। तो यहाँ पे एरो देखिए, यहाँ पे एक एरो था, अब ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में दूसरा एरो जुड़ गया, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में तीसरा एरो जुड़ गया, अब ये चार एरो हो जाएंगे नेक्स्ट फिगर में, ठीक है, ये आप कर सकते हैं, नेक्स्ट फिगर में चार एरो हो जाएंगे और इनकी डायरेक्शन ऐसी होगी। तो पहले देख लीजिए किस फिगर में चार एरो ऐसे दिख रहे हैं आपको। फर्स्ट में आपको दिख रहे हैं, ठीक है, सेकंड में भी दिख रहे हैं आपको ऐसे एरो, थर्ड में देखिए एरो की डायरेक्शन यहाँ पे रॉन्ग दे रखी है तो थर्ड ऑप्शन कैंसिल हो गया यहाँ से, और फोर्थ में भी एरो आपको सही दिख रहे हैं तो थर्ड ऑप्शन एलिमिनेट कर लिया हम यहाँ पे हमने। और नेक्स्ट देखिए जो अंदर ये लाइन दिख रही है, ये यूं फिर एक, एक लाइन बढ़ गई अंदर, फिर ये तीन हो गई, तो अंदर पूरा ये ऐसे करके एक स्क्वायर हो जाएगा। तो देखिए किस में हो रहा है ये, फर्स्ट में ऐसा सिर्फ एक ही ऑप्शन बचा है, फर्स्ट ऑप्शन, जिसमें ऐसा ट्रायंगल आपको अंदर दिख रहा है, जो अंदर ट्रायंगल बन रहा है ना, ये देखिए जी इसके अंदर।
ये पूरा कहाँ पे बन रहा है, खाली फर्स्ट में बन रहा है, फोर्थ में गलत डायरेक्शन में बन रहा है तो फोर्थ भी कैंसिल हो गया, फर्स्ट ऑप्शन आपका यहाँ से आंसर हो गया। सिंपल क्वेश्चन था ये तो। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए इस क्वेश्चन में देखिए क्या मूवमेंट हो रही है। यहाँ पे आपका जो माइनस साइन है इसकी मूवमेंट देख लेते हैं पहले हम। तो ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में एक कोने से दूसरे कोने पे जा रहा है, ठीक है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन है। ये कहाँ पे आ गया, इस कोने पे आ जाएगा यहाँ पर। तो यहाँ पर देखिए किस फिगर में माइनस साइन दिख रहा है, यहाँ पर फोर्थ में दिख रहा है आपको, थर्ड में नहीं दिख रहा है। थर्ड में यहाँ पे देखिए कुछ और फिगर है, ये क्वाड्रिलेटरल है एक। सेकंड में भी माइनस यहाँ पे दिख रहा है आपको, और फर्स्ट में क्या है, यहाँ पे ट्रायंगल दिख रहा है, तो ये भी फर्स्ट भी कैंसिल हो गया। तो फर्स्ट और थर्ड ऑप्शन हमने यहाँ से एलिमिनेट कर दिए हैं और सेकंड और फोर्थ ऑप्शन हमारा बचा है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं, ये आपको क्वाड्रिलेटरल दिख रहा है, इसको देखते हैं इसकी मूवमेंट कैसे हो रही है। ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में एक कोने दूसरे कोने पे जा रहा है, यहाँ पे चला गया, अब यहाँ से यहाँ पे आएगा, ठीक है, अब यहाँ से यहाँ पे नीचे को आ जाएगा, इस कोने पे, यहाँ पर, यहाँ पर आएगा ये। देखिए फर्स्ट में क्या है, फर्स्ट तो हम एलिमिनेट करते हैं उसमें चेक नहीं करेंगे, सेकंड में देखेंगे, सेकंड में बिल्कुल सही जगह बना हुआ है और फोर्थ में बिल्कुल सही जगह बना हुआ है, तो यहाँ पे चेक करने की जरूरत नहीं है। आप एक और काम कर सकते हैं, आपको अगर चेक करना हो किस किस फिगर की मूवमेंट चेक करें हम, तो जो ऑप्शंस बचे हुए हैं, जैसे सेकंड और फोर्थ बचा हुआ था हम पे, उसमें देख लिया जो क्वाड्रिलेटरल है इनकी दोनों में पोजीशन सेम है, तो उसे चेक करने की जरूरत नहीं है। जिसकी पोजीशन सेम ना हो उनको चेक कर लीजिए, जैसे ट्रायंगल और स्क्वायर की पोजीशन अलग अलग है यहाँ पे दोनों में, तो इनकी पोजीशन चेक कर लीजिए क्या होगी। अब ट्रायंगल को देखेंगे तो क्या मूवमेंट हो रही है, ट्रायंगल यहाँ से एंटी क्लॉकवाइज यही घूम रहा है, यहाँ पर भी देखिए, अब यहाँ पे इस कोने पे आ जाएगा, किस में है ये, सेकंड और थर्ड में से खाली, सेकंड और फोर्थ में से फोर्थ में खाली, सेकंड थर्ड में पहले ही, फर्स्ट और थर्ड हम पहले ही एलिमिनेट कर चुके थे, सेकंड और फोर्थ बचा था, उसमें ट्रायंगल सिर्फ इसमें सही पोजीशन पे है, तो फोर्थ ऑप्शन यहाँ से आपका आंसर हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सेवन्थ क्वेश्चन देखिए, सेवन्थ क्वेश्चन में आप जो आपकी डार्क फिगर है ये वाली, इसका देख लीजिए मूवमेंट कैसे हो रहा है, एक दो, सेकंड पोजीशन पे जा रही है क्लॉकवाइज डायरेक्शन, मतलब घड़ी की सुई जिस दिशा में घूमती है उस दिशा में एक बॉक्स छोड़ के दूसरे बॉक्स में जा रही है। अब फिर नेक्स्ट एक बॉक्स छोड़ के दूसरे बॉक्स में, ठीक है, डार्क हो गया। फिर अब एक बॉक्स छोड़ के दूसरे बॉक्स में, मतलब इस वाले बॉक्स में अब ये डार्क होना है। तो देखिए इस वाले बॉक्स में किस ऑप्शन में डार्क है, फर्स्ट में है डार्क, सेकंड में गलत ऑप्शन में डार्क हो रखा है तो ये कट गया, फोर्थ ऑप्शन में राइट ऑप्शन जगह पे डार्क है, फिफ्थ में भी गलत जगह पे है तो फिफ्थ भी कट गया। तो हमारे यहाँ पे फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ होना चाहिए, तो ऑप्शन का नंबरिंग गलत है। तो फर्स्ट और सेकंड जो ऑप्शन है हमारे, फर्स्ट और थर्ड ऑप्शन ये हमारे बचे हैं, सेकंड और फोर्थ ऑप्शन हमने एलिमिनेट कर दिए हैं। तो हम जो ये फाइव क्रॉस बने हुए हैं इनको एनालाइज करेंगे, इनकी मूवमेंट देखिए कैसे हो रही है।
एक दो, एक ये रहा, दो तीन, तीसरे पे, मतलब दो बीच में छोड़ के तीसरे बॉक्स में ये पहुंच गए हैं। ये एंटी क्लॉकवाइज घड़ी की उल्टी दिशा में घूम रहे हैं, एक दो तीन, ठीक है। अब यहाँ से एक दो छोड़ के यहाँ पे हो जाएंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट में क्या होगा, इसको छोड़ के और इसको छोड़ के यहाँ पर ये जो येलो बॉक्स है, ये जो बॉक्स दिख रहा है ना आपको येलो, यहाँ पहुंच जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट में दिख रहे हैं, और जो हमारे ऑप्शन बचे थे फर्स्ट और थर्ड, थर्ड में गलत जगह पे है ये, तो फर्स्ट ही ऑप्शन है जिसमें यहाँ पे हो रहा है ये, तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पर ये हो रहा है और यहाँ पे ये भी हो रहा है, तो फर्स्ट ऑप्शन बचा था, आंसर फर्स्ट ऑप्शन हो गया आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एट्थ क्वेश्चन में देखिए क्या है, ऐसे क्वेश्चन ज़्यादा आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं जिनमें फिगर्स होती है छोटी छोटी। तो यहाँ पे ट्रायंगल की मूवमेंट हम पहले देख सकते हैं। पहले आप सिंपल एक चीज़ की मूवमेंट देख लीजिए, क्रॉस फिर प्लस फिर क्रॉस फिर प्लस। तो नेक्स्ट में क्या होगा, क्रॉस होगा बीच में। तो फर्स्ट में क्रॉस है, सेकंड में क्रॉस है, थर्ड फोर्थ में प्लस है, थर्ड फोर्थ यहाँ पे एलिमिनेट होगा इजीली। नेक्स्ट आपका जो ये देख रहे हैं आप इन फिगर्स को, इनकी मूवमेंट देख लीजिए कैसे हो रही है। ये जो स्क्वायर है ये इधर आ गया, फिर ये ऊपर चला गया, मतलब ये एंटी क्लॉकवाइज ऐसे जा रहा है, फिर यहाँ जा रहा है, फिर यहाँ पे आ रहा है वापस, ऐसे ही जा रहा है बस खाली, आप देख सकते हैं। यहाँ से इधर मूवमेंट करके यहाँ पे आ गया, फिर ये ऊपर जाएगा यहाँ पे, फिर ये इधर आके यहाँ पे आ गया, अब ये इधर मूवमेंट करके इधर आ जाएगा नेक्स्ट फिगर में, मतलब यहाँ पे मूव कर जाएगा नेक्स्ट फिगर में जाके। तो यहाँ पर देखिए ट्रायंगल, यहाँ पे जो स्क्वायर है कौन सी फिगर में है, फर्स्ट में तो नहीं है और सेकंड में है, थर्ड फोर्थ हम पहले एलिमिनेट कर चुके थे, तो फर्स्ट और सेकंड में चेक करना था, सेकंड ऑप्शन हमारा यहाँ पे सिर्फ बचा था, सेकंड ऑप्शन है जिसमें यहाँ पे स्क्वायर है, तो सेकंड ऑप्शन यहाँ पे आपका आंसर हो गया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो नाइन्थ क्वेश्चन में देखिए यहाँ पर आपका सिंगल एरो थी ये, यहाँ पे डबल एरो हो गई है, यहाँ पे ट्रिपल। तो नेक्स्ट में क्या होगा आपका, चार एरोज हो जाएंगी, तो वन टू थ्री फोर, चारों ऑप्शन में चार एरो हैं, तो इस ऑप्शन से कुछ नहीं होगा। अब देख लीजिए चारों फिगर में तीन तीन डॉट तीन डॉट, ये भी एनालाइज करके हमें कुछ नहीं मिलेगा। जो आपको ये दिख रही है एरो, ये वाली एरो, इसको एनालाइज करने से मिल सकते हैं, ऑप्शन एलिमिनेट होंगे तो इनको एनालाइज करते हैं। ये देखिए यहाँ पर एरो थी, अब ये कहाँ पे आ गई है, यहाँ पे आ गई है, यहाँ पर आ गई, और फिर से वापस अपने प्लेस पे चली गई। अब फिर से आगे वाली यहाँ पर आ जाएंगे अब एरो, लेकिन कैसे आएंगी, अब ये पहले ऊपर को डायरेक्शन थी, तो अब घड़ी की सुई की दिशा में इधर को, पहले इधर थी, अब घड़ी की सुई की दिशा में इधर को आ गई, फिर नीचे जा रही है, है ना, इसमें नीचे जा रही है, तो अब नेक्स्ट में क्या आएंगी, इधर को आएंगी एरो। यहाँ पर जो एरो आएगी वो ऐसे दिखेगी, ऐसी दिखेगी वो एरो, ठीक है ना। तो देखिए ऐसी एरो किसमें दिख रही है आपको, फर्स्ट में दिख रही है, बिल्कुल सही बॉक्स में बनी हुई है और इधर भी है, तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ से हो गया। सेकंड ऑप्शन कर सकते हैं गलत बॉक्स में एरो बना हुआ है, यहाँ से कट गया। थर्ड ऑप्शन में सही बॉक्स में एरो बना है और सही डायरेक्शन में बना है, थर्ड भी सही है। फोर्थ में देखिए सही बॉक्स में तो एरो बना हुआ है लेकिन इनकी डायरेक्शन गलत है एरो की, तो फोर्थ ऑप्शन भी यहाँ से एलिमिनेट हो गया। तो फर्स्ट और थर्ड आपके पास जो दो ऑप्शन बचे हैं वो कौन से बचे हैं, फर्स्ट और थर्ड ऑप्शन बचे हैं, सेकंड फोर्थ एलिमिनेट हो चुके हैं। तो नेक्स्ट हम एनालाइज करेंगे इसको, ये पत्ती सी बनी हुई है जो, इसका बॉक्स चेंज हो रहा है, तो बॉक्स तो दोनों में बिल्कुल सही है, इसी बॉक्स में होना चाहिए था। हमें देखना है एक जो लीफ है वो डार्क है, एक लीफ डार्क नहीं है, तो इधर वाली लीफ डार्क होगी, इधर वाली, ये चेक करना है। तो इसमें तो राइट लेफ्ट साइड वाली लीफ डार्क है, इसमें राइट साइड वाली, इसमें लेफ्ट साइड वाली, तो अगली में कौन साइड वाली लीफ डार्क होगी, राइट साइड वाली, तो इधर वाली जो लीफ है वो डार्क होगी। तो इसमें फर्स्ट में तो लेफ्ट साइड वाली लीफ को डार्क कर दिया है, लेफ्ट साइड वाली को तो गलत है, तो थर्ड ऑप्शन हमारा सिर्फ बचा जिसमें कि राइट साइड वाली लीफ डार्क है, तो थर्ड ऑप्शन यहाँ पे आंसर हो जाएगा। तो इतना सारा लॉजिक आपको लगाना पड़ेगा, इसीलिए आपको नॉन वर्बल की प्रैक्टिस अच्छे से करके जानी पड़ेगी, ठीक है। जब तक आप अच्छे से प्रैक्टिस नहीं करेंगे, जिस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में बन रहे हैं, तब तक आपको वहाँ पे प्रॉब्लम आएगी, टाइम लगेगा, तो आपका पेपर छूटने की संभावना बन जाएगी। तो आपको अभी से अच्छे से प्रैक्टिस करेंगे तो वहाँ पे जाके ईजिली आपसे हो जाएंगे जल्दी, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप कोशिश कीजिएगा आप खुद करें इसको। ऐसे टाइप के क्वेश्चन फंसने के बहुत ज़्यादा चांस होते हैं एग्जाम में, क्योंकि जो मेरी शिफ्ट में एग्जाम थे उसमें सेम ऐसे ऐसे क्वेश्चन ही थे जिनमें छः छः पाँच पाँच अंदर फिगर्स थी, उनकी मूवमेंट चल रही थी। तो देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, एक एक फिगर को एनालाइज करना पड़ेगा हमें। ये ट्रायंगल देख लीजिए, इसकी मूवमेंट देखिए कहाँ से हो रही है, ये एंटी क्लॉकवाइज नीचे आ गया, फिर अब एक एक पोजीशन आगे बढ़ रहा है, तो नेक्स्ट में क्या होगा, बिल्कुल इस किनारे पे हो जाएगा ये। तो ये किस ऑप्शन में हो रहा है, फर्स्ट में जा रहा है इस कोने पे, ये सेकंड में नहीं जा रहा है तो सेकंड में सर स्क्वायर है यहाँ पे, तो कैंसिल हो गया। थर्ड में बिल्कुल सही जगह पे है। फोर्थ में यहाँ पे क्या है, एक एरो है, तो फोर्थ भी ऑप्शन में कैंसिल हो गया। तो फर्स्ट और थर्ड ऑप्शन पे आ गए हम, हमने दो ऑप्शन एलिमिनेट कर दिए, सेकंड और फोर्थ। नेक्स्ट फिगर को एनालाइज कर लीजिए। नेक्स्ट फिगर है ये एक देख लीजिए, ये इक्वल टू का साइन, ये एक पोजीशन यहाँ पे आ गया, फिर नीचे आ गया, फिर एक पोजीशन आगे बढ़ेगा तो ट्रायंगल की जगह ले लेगा, मतलब ट्रायंगल के पहले जो फिगर होनी थी वो इक्वल टू होनी थी। फर्स्ट में इक्वल टू तो नहीं है, यहाँ पे क्या है, स्क्वायर है, तो फर्स्ट ऑप्शन कैंसिल हो गया। थर्ड ऑप्शन जो बचा था उसको चेक करते हैं, उसमें बिल्कुल सही है, तो थर्ड ऑप्शन हमारा बिल्कुल आंसर हो गया। दोनों फिगर की मूवमेंट बिल्कुल सही जा रही है, तो थर्ड ऑप्शन आंसर हो गया यहाँ से। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। इस वीडियो का जो बेसिक मोटिव है वो ये समझाना है कि किस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं, ताकि आप जब बाद में प्रैक्टिस करने बैठे बुक से तो आप समझ पाएँ कि इस टाइप के क्वेश्चन मुझे ज़्यादा अच्छे से करने हैं, ठीक है। तो देखिए इस क्वेश्चन में क्या होगा मूवमेंट, तो इसमें देखिए जो आपका साइन है स्वास्तिक का, इसमें जो इधर वाली एरो थी, ये वाली एरो, ये गायब हो गई है, ठीक है, ये गायब हो गई पहले। नेक्स्ट में क्या हुआ, नीचे की इधर की एरो गायब हो गई। इसके बाद क्या होगा, ये वाली एरो गायब होनी चाहिए अब तो, ठीक है। तो कुछ ऐसा दिखना चाहिए ये एरो, ये स्वास्तिक का साइन अब कुछ ऐसा दिखेगा।
ये ऐसे करके और बीच में खाली लाइन है। तो देखिए किसमें दिख रहा है ऐसे आपको, ऊपर वाला तो एक ही में दिख रहा है, मैं देख पाऊँ तो फोर्थ में, सिर्फ फोर्थ का ही स्वास्तिक का साइन ऐसा है, बाकी किसी में भी ऐसा साइन नहीं दिख रहा है मुझे। अगर आप और ज़्यादा एनालाइज करना चाहो नीचे वाले को स्वास्तिक को भी एनालाइज कर लीजिए, उसमें भी यही परिवर्तन, यही चेंजेस आ रहे हैं, तब भी आपका फोर्थ ही ऑप्शन आएगा, क्योंकि बाकी सब में जो ऊपर साइन है स्वास्तिक का ये सेम है बिल्कुल। देख रहे हैं ना, वाली फिगर एकदम सेम रही, और जबकि इसमें एक एक लाइन इसकी यहाँ से गायब होनी थी। तो फोर्थ ऑप्शन आंसर आ गया यहाँ पे, इजी क्वेश्चन था ये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो इस क्वेश्चन में देखते हैं क्या होगा। यहाँ पे आपको दिख रहे हैं ये दो एरो हैं, ये ऊपर को करे हुए हैं। यहाँ पे एक एरो तो सेम रहा ऐसे ही यहाँ पे देख रहे हैं, और एक एरो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम गया। नेक्स्ट में क्या हुआ, जो दूसरा एरो सीधा था, इस वाले की बात कर रहे हैं, जो एरो सीधा था अब उसकी बारी आई, वो भी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम गया। अब नेक्स्ट क्या होगा आगे, नेक्स्ट आगे क्या होगा, जो ये वाले बची हैं इसमें जो नीचे वाले था, अब इसके घूमने की बारी है तो ये घूम के नीचे आ जाएगा, तो ये ऐसे दिखेगा। ठीक है, देखिए ऐसा किसमें दिख रहा है आपको, फर्स्ट ऑप्शन में दिख रहा है, ये देखिए बिल्कुल ऐसा बन रहा है। सेकंड ऑप्शन में भी दिख रहा है, थर्ड में भी दिख रहा है, फोर्थ में भी दिख रहा है। तो यहाँ से तो कोई एलिमिनेट नहीं होगा, इसको मैं चेक करने की जरूरत ही नहीं थी। आप ऑप्शन पहले देख सकते थे कि ऑप्शन में सब में जो फिगर सेम दिख रही हो उसे एलिमिनेट करने की जरूरत ही नहीं, क्योंकि जब वो सेम ही रहेगी तो एलिमिनेट करने से कुछ फायदा ही नहीं उसे। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट फिगर इसकी एनालाइज करते हैं कोई। जैसे हम कर लेते हैं इसको, तीन एरो है ये, आगे जाके दो एरो, ऊपर के एरो का जो ये था, ये जो लाइन है ऊपर के एरो की, ये जो देख पा रहे हैं ये चीज़ एरो की, ये हमने गायब कर दी है। ठीक है, ये चीज़ जो थी एरो की ये गायब कर दी हमने। जो नेक्स्ट फिर हमने ये लाइन गायब कर दी एरो की, तो दो एरो बचे सिर्फ। अब नेक्स्ट क्या करेंगे, इसके आगे जब जाएंगे तो क्या करेंगे हम, नीचे वाला एरो तो पूरा रहेगा और ऊपर एरो खाली ये लाइन रहेगी, ऊपर जो ये थी वो गायब हो गई इस लाइन, इस एरो की। तो ये देखिए किसमें बन रहा है, ये बन रहा है आपका फर्स्ट में नहीं बन रहा है, यहाँ पे एक एरो पूरा नीचे होना चाहिए था। सेकंड में पूरा एक एरो है, ऊपर एक लाइन है, बिल्कुल सही ऐसा होना चाहिए। थर्ड भी सही बन रहा है, फोर्थ भी सही बन रहा है। तो हमने यहाँ से क्या करा, फर्स्ट ऑप्शन एलिमिनेट कर लिया, second third fourth as it is है अभी भी हमारे। अब देखिए ये रेक्टेंगल लेटा हुआ है, फिर ये सीधा हो गया, फिर ये लेट गया, अब ये फिर से खट सीधा हो जाएगा। तो सीधा एरो, सीधा रेक्टेंगल किसमें है, फर्स्ट तो एलिमिनेट करते चेक नहीं करना, सेकंड में सही है, थर्ड में गलत है, लेटा हुआ रेक्टेंगल बना हुआ है, और फोर्थ में भी सीधा है ये। तो सेकंड और फोर्थ ऑप्शन अब आपके बचे हैं, बाकी फर्स्ट और थर्ड आपके एलिमिनेट हो चुके हैं। अब हमने लास्ट फिगर ये वाली एनालाइज नहीं करी अब तक, इसको करते हैं एनालाइज अब। तो इसमें क्या होगा, इसमें आपका देखिए ये जो लाइन है ये और ये, इस लाइन की मूवमेंट भी चल रही है साथ में, ये लेट गई सीधा, ये सीधा मान लीजिए आप clockwise direction, anti clockwise direction में 45 डिग्री मूव कर रही है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में 45 डिग्री मूव कर रही है। अभी फिर से एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में 45 डिग्री मूव करेगी तो ऐसी हो जाएगी। अभी फिर से मूव करेगी तो कैसी हो जाएगी, अभी सीधी खड़ी हो जाएगी अब, ठीक है, सीधी ये लाइन होगी। और साथ में जो एरो की लाइन है वो भी 45 डिग्री में क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव कर रही है, सॉरी एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव कर रही है ये एरो वाली लाइन भी। अब ये 45 डिग्री मूव करेगी तो ऐसे, फिर नेक्स्ट में कैसे हो गई, इस वाले में देखिए ऐसे, अब ये नेक्स्ट कैसे हो जाएगी, ऐसे लेट जाएगी। तो ये ऐसे एक फिगर बनेगी इस वाले बॉक्स में, जो हमें चेक करने सिर्फ सेकंड में और फोर्थ में, क्योंकि बाकी दो ऑप्शन हम एलिमिनेट पहले ही कर चुके हैं। तो इसमें देखिए ये फिगर बिल्कुल फॉलो नहीं कर रही सेकंड में, ये जो एरो है इधर को है, ये गलत है सेकंड, तो फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल सही फिगर है, तो फोर्थ ऑप्शन यहाँ से आंसर होगा। काफ़ी ज़्यादा ट्रिकी क्वेश्चन था। तब आप बताइए आप कर पाए या नहीं कर पाए इस क्वेश्चन को। तो एक बार फिर से आप देख लीजिएगा अगर आपको कोई भी दिक्कत हुई हो इस क्वेश्चन में। एक एक फिगर इसमें एनालाइज करनी थी, और ऐसे क्वेश्चन टाइम टेकिंग कुछ देते हैं हमारे एग्जाम में ताकि टाइम लग सके आपका। अगर सारे इजी क्वेश्चन दे देंगे तो सभी कर लेंगे, तो हम अगर मुश्किल लेवल के पेपर की तैयारी करके जाएंगे तो जब हमारा पेपर आएगा ना तो हमें वो भी आसान दिखेगा, हमें लगेगा जल्दी हो गया हमसे तो हमारा तो आसान पेपर आया। लेकिन वही है जो हमारी तैयारी होती है वो बताती है हमें कि हमारा पेपर कैसा लगेगा हमें। अगर तो यही क्वेश्चन है आज की वीडियो में। क्वेश्चन तो अभी और भी हैं लेकिन काफ़ी वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो जो बाकी रिमेनिंग क्वेश्चन है, टोटल 15 क्वेश्चन थे इस पीडीएफ में। मैं ये पीडीएफ भी अपने टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं और सॉल्व कर सकते हैं। और एक्स्ट्रा भी चीज़ें जो भी होती हैं आपकी स्टडी से रिलेटेड पीडीएफ्स मैं उसी चैनल पे डालते रहता हूँ, आप उस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आई होप आपके लिए यूजफुल रही होगी वीडियो, और आपको पसंद आई हो तो आप वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.